असलाम लेकुम फ्रेंड्स वेलकम टो एक्स्ट्रीम जी एफ एक्स आज कल बहुत एक एरर कॉमन है यह फेस्बूक एकाउंट हैस बिन लॉक्ट सम्टैम्स जब भी आप रॉक्सी यूज करते हैं यह डिफेंट कंप्यूटर से डिफेंट डिवाइसे से लॉगिन करने की ट् इस वीडियो में मैं पूरा प्रोसीजर आपको बताऊंगा कि आपने कौन से स्टैफ्स करने इसको रिजॉल्व करने के लिए तो इस वीडियो को आपने बिना स्किप के एंड तक देखना है आपका प्राब्लम जो है 100% स्वाल हो जाएगा अगर आप इस चानल पे नियू ह तो करेंड इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में बैल आइकाउन भी प्रेस कर लें ताकि हर नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सरसे पहले यहां पे आपको मैं अगर चेक करवाँ तो यहां हैं की आप्शन मौजूद है हल्प पे क्लिक करते हैं तो मैं यहां पे यह बताता है कि दो स्टेप हैं आपने पहले अपनी अडिन्टिटी जो है वो प्रूफ करनी है ताकि फेस्बुक को यह शौर हो जाए कि यह एकाउंट आपके ही है और इसके बाद आपको वो कुछ नया पास्वर्ट बनाने के लिए कहेंगे ताकि जस्ट आप ही इस एकाउंट को लॉग इन कर सके और आपके इलावा कोई भी इस तक एक्सेस ना कर सके तो मैं इसको बैक कर लेता हूं फिला और सबसे पहले आपने एमेल उपन करनी है याटपन करने है और इमेल पर आपने पास नोट डाउन text copy रख़ा है आपने भी text copy कर लेना और इसको यहाँ पेस्ट कर देंगे मैं text पेस्ट करने लगाँ यह देखेए मैंने आप टेक्सट पेस्ट कर दिया है और मैं यहाँ पे password की option भी अड़ कर देता हूँ ताकि Facebook वालों पर श्रोर गाँ काउंट आपका यह आपका अगर फोन नंबर पे बना वाइक आउर तो आप इमेल एडरस की जगा फोन नंबर भी एड़ कर सकते हैं इसके बाद सेम तुसेम आपने टेक्स्ट कॉपी कर लेना और यहां पर पेस्ट कर देना है मैं यह टेक्स्ट है वो डिस्क्रिप्शिप्शन मॉक्स में दे नीम इसके बाद इमेल ड्रीस और इसके बाद पास्टरर्ट यह मैंने तीनों चीज़ें हम लिक्ट्रएं और इसके बाद मैंने इस्ट सेंट के बटन पर क्लिक करना है तो मैं आपको सेंट आइटम्स में चेक कर वाइता हो इमेल सब्क्स्टी आए यहां पर सेंट्र आटम्स में चले जाते हैं यहां पर हमारे पास सेंट हो चुकी है फेस्बुक वालों को इमेल इसके बाद आपने इसको बैक कर लेना जो नेक्स्ट स्टेप आपने करना है कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है अपने एंड्रॉइड मोबाइल में या किसी हो आपने यहां पर सारे डिटेल दे दिन ही है इस जगा पर आपने फूल नेम लगदेना है और यहां पर अपना इमेल आड्रेस टाइप कर देंगे और यहां पर date of birth टाइब करते हैं इसके बाद आपने identity प्रूफ करने के लिए कोई भी government shoot card यहां पर upload करना होगा यह passport भी हो सकता है driving license भी हो सकता है आप ID card भी हो सकता है जहां पर हमारे पास तीन चीज़ें नजर आनी चाहिए मैं name picture and bus day तो यह तीन चीज़ें वहां पे बिल्कुल clear होनी चाहिए और color में होना चाहिए photo तो आपने यहां पर upload कर देना है मैं यहां पर upload कर दिया है और यहां पर additional information में मैं यहां नोट लिख देता हूँ तो यहां पर यह वाली information आपने लिख देनी है और यहां send के button पर click कर देना आपने मैं यहां पर click कर देता हूँ इसके बाद यह वाली screen आ जाएगी आपकी information send हो चुकी है जैसे facebook वाले review करेंगे तो आपका foreign account lock हो जाएगा 100% I hope के आपको आ notification आपको सबसे पहले मिल सके मुलकात होगी नेक्स वीडियो में एक नए topic के साथ अपना बहुत सा ख्या रखिएगा अलाहाफेश